आजकल विश्व में हृदय संबंधित रोग तेज़ी के साथ बढ़े हैं। इसके बढ़ने का जो मुख्य कारण है वो ख़राब जीवन शैली, ख़राब खान पान, एक्सरसाइज या व्यायाम का नियमित रूप से ना करना और स्ट्रेस है। विश्व के मुकाबले भारतवर्ष में हृदय रोग संबंधित 15 से 20 साल पहले ही लोगों में देखने को मिल रहे हैं। तो आज हम चर्चा करते हैं एक ऐसे ही हृदय रोग के बारे में जिसको Heart Failure कहते हैं। सो, नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Bhupendra Singh, consultant cardiologist, Manipal hospital Ghaziabad. तो आइए आज चर्चा करते हैं Heart Failure के बारे में। Heart Failure होता क्या है? Heart Failure जैसा कि नाम से ही समझ में आता है कि हार्ट फेल करने लगे या हार्ट ठीक से ब्लड को पंप ना कर पाए तो उस स्थिति को Heart Failure कहते हैं। हार्ट का काम होता है पूरे शरीर और ऑर्गन्स को पर्याप्त मात्रा में ब्लड को पहुंचाना या पंप करना। अगर हार्ट ऐसा नहीं कर पाता है या वो किसी वजह से जो हार्ट के फंक्शंस हैं वो कम हो जाते हैं तो ऐसी कंडीशन को हम Heart Failure कहते हैं। Heart Failure का जो मुख्य लक्षण होता है वो चलने फिरने पे या कुछ भी एक्सरसाइज करने पे सांस का फूलना या लेटने पे सांस के फूलने का बढ़ जाना या सांस लेने में तकलीफ़ होना और उससे आराम के लिए उठ के बैठना या खड़े हो जाने की अगर ज़रूरत महसूस होती है तो ये एक Heart Failure का लक्षण, शुरुआती लक्षण हो सकता है। सांस फूलने के अलावा अगर पैरों पे सूजन आना, चेहरे पे सूजन आ जाना, वज़न का बढ़ना, कुछ दूर चलने पे कमजोरी या बहुत ज़्यादा थकान का महसूस होना, दिल की धड़कन महसूस होना या कब कहीं कभी-कभी सीने में दर्द का महसूस होना भी Heart Failure होने के लक्षण हो सकते हैं। Heart Failure के मुख्य कारणों में से जो एक कारण है वो कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ या हार्ट अटैक माना गया है। हार्ट अटैक बेसिकली हार्ट की जो ब्लड आर्टरीज़ होती हैं जो कि हार्ट को ब्लड सप्लाई करती हैं, अगर वो बंद हो जाएं तो एक उस हिस्से की जो मांसपेशियां होती हैं वहाँ तक ब्लड नहीं पहुँच पाता और वो मांसपेशियाँ डैमेज हो जाती हैं, वो काम करना बंद कर देती हैं, जिसकी वजह से हार्ट के फंक्शन कम हो जाते हैं और अल्टीमेटली वो Heart Failure की तरफ चला जाता है। कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ और हार्ट अटैक के अलावा जो दूसरा मुख्य कारण है Heart Failure का, वो हार्ट की जो मांसपेशियां होती हैं बिना किसी ब्लड सब ब्लड सप्लाई के रुकावट के अगर कमज़ोर हो जाएं, जैसे कि वायरल अटैक या कुछ जेनेटिक डिसऑर्डर्स या इडियोपैथिक, जहाँ पे कोई कारण ही नहीं मिल पाता है जिसको हम इडियोपैथिक कहते हैं, अगर इस तरीके की कंडीशन होती है इसको हम डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी या इडियोपैथिक कार्डियो कार्डियोमायोपैथी कहते हैं। वो अगर होती है तो वो भी हार्ट अटैक, Heart Failure का एक कारण होता है। इसके अलावा जो दूसरे कारण हैं उसमें valvular heart disease, hypertensive heart disease, diabetes, obesity, endocrinopathies और कुछ एरिथमियाज जहाँ पे कि दिल की धड़कन बहुत तेज़ या इरेगुलर हो जाती है, हो सकते हैं। Heart Failure को और डायग्नोज कैसे करें, हमें लक्षण पता चल गए, हमें साइंस हमें मिल गए। हालांकि Heart Failure की जो डायग्नोसिस होती है वो क्लिनिकल डायग्नोसिस होती है। Heart Failure के लक्षण और उसके साइंस के आधार पे ही हम Heart Failure की डायग्नोसिस बनाते हैं। परंतु इसको कंफर्म करने के लिए हमें कुछ टेस्ट की ज़रूरत होती है, जिसमें ईसीजी, इकोकार्डियोग्राफी, एक्सरे और कुछ ब्लड टेस्ट जैसे कि एंटी प्रो बी एन पी की ज़रूरत होती है और ये कराने पे ही हम Heart Failure की डायग्नोसिस को कंफर्म करते हैं। इसके बाद ट्रीटमेंट में Heart Failure की जो सबसे पहला एस्पेक्ट है वो प्रिवेंशन है। अगर Heart Failure के सिम्टम्स होते भी हैं या उसके रिस्क फैक्टर्स अगर मौजूद हैं तो उनसे कैसे बचा जा सके, उनको कैसे कम किया जा सके। तो अगर इस तरीके की कोई भी मेडिकल कंडीशन डेवलप होती है तो सबसे पहले हमें उससे बचाव के लिए काम करना चाहिए। जैसे कि पहले हमने डिस्कस किया था, अगर आपकी डाइट ठीक नहीं है तो डाइट को ठीक करना है, हेल्दी डाइट लें, नियमित रूप से जितना भी आपकी कैपेसिटी है उसके हिसाब से एक्सरसाइज या व्यायाम करें, लाइफ स्टाइल को ठीक करें जिसके अंदर आपको जल्दी सोना है, सुबह जल्दी उठना है, एक्सरसाइज करनी है। अगर स्ट्रेस है तो स्ट्रेस को मैनेज करने के जो तरीके होते हैं उसके ऊपर हमें काम करना चाहिए और स्ट्रेस को कम करना चाहिए। इसके अलावा अगर डायबिटीज़ है तो डायबिटीज़ को कंट्रोल करना है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना है, ब्लड प्रेशर की मेडिसिन से या जितने ये तरीके हैं ये सारे करके, लेकिन ब्लड प्रेशर के जो रीडिंग्स हैं वो आपकी कंट्रोल में रहनी चाहिए। प्रिवेंटिव एस्पेक्ट के बाद आती है मेडिसिन्स। हाल फिलहाल में कई ऐसी दवाइयाँ Heart Failure के मैनेजमेंट में आई हैं जो कि बहुत अच्छे रिजल्ट्स दे रही हैं और उन्होंने ये डिफरेंट डिफरेंट ट्रायल्स के अंदर प्रूव किया है कि Heart Failure के मैनेजमेंट में वो बहुत ही कारगर और उपयोगी दवाइयाँ हैं। मेडिसिन ज़रूर लेनी चाहिए। और तीसरा आता है इंटरवेंशन। उसके अंदर कुछ स्पेशल किस्म के पेसमेकर्स होते हैं जिसको हम सीआरटी बोलते हैं, उसका उससे भी कुछ लोगों में फ़ायदा होता है। हार्ट अटैक है या कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ है उसके लिए एंजियोग्राफी, एंजियोप्लास्टी या दूसरे और तरीके हैं जिससे कि उसको ठीक किया जा सकता है। धन्यवाद।